नमस्कार, आज हम पढ़ रहे हैं मध्य प्रदेश बोर्ड की हिंदी विशिष्ट नवनीत का दूसरा पाठ जो है वात्सल्य भाव। उस वात्सल्य भाव में हम पहला खंड पढ़ रहे हैं कवितावली। तो कवितावली एक पूरा के पूरा ग्रंथ है। कवितावली के बारे में पहला से पहले थोड़ा सा जान लें। कवितावली के रचयिता तुलसीदास जी हैं और कवितावली के अंदर सवैये और कवित्त छंदों का प्रयोग करके तुलसीदास जी ने रचना लिखी है, जिसके अंदर भगवान श्री राम के चरित्र का वर्णन इन्होंने सात कांडों में किया है। जैसे कि रामचरितमानस या वाल्मीकि रामायण या जितनी भी रामायण है जिनमें सात कांड प्रमुख रूप से देखे जाते हैं अधिकतर, कहीं कहीं आठ कांड किसी रामायण के अंदर भी देखे जाते हैं, लेकिन सात कांड जनरली देखे जाते हैं। बालकांड, अयोध्या कांड, किष्किंधा कांड, अरण्य कांड और सुंदर कांड, लंका कांड और उत्तरकांड। इस प्रकार से सात कांड देखे जाते हैं। कहीं कहीं लंका कांड को युद्ध कांड के नाम से भी संबोधित किया गया है, क्योंकि उसमें राम रावण के मध्य में युद्ध हुआ था। अब यहाँ पर जो कवितावली हमें पाठ दिया है वो कवितावली पाठ के अंदर हमें भगवान श्री राम के बाल रूप का चित्रण किया गया है। यानी कि कवितावली ग्रंथ के अंदर से बाल कांड से यहाँ पर पांच सवैये हमको दिए गए। इसके रचयिता हैं तुलसीदास जी। तुलसीदास जी के कवि परिचय को आप यहाँ पर अपनी पुस्तक में भी देख सकते हैं, पेज क्रमांक 20 पर कवि परिचय में सबसे ऊपर तुलसीदास जी का परिचय दिया है। तुलसीदास जी भक्ति काल के प्रतिनिधि कवि माने जाते हैं। तो आज हम इस वीडियो में केवल एक ही खंड को देखेंगे जिसमें कवितावली को हम देखेंगे। इसके बाद जो वात्सल्य भाव का दूसरा है सोए हुए बच्चे से, वो हम आगे अगले वीडियो में देखेंगे। तो पहले तुलसीदास जी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं जो इसके रचयिता है। तुलसीदास जी ने रामचरितमानस, कवितावली, दोहावली, गीतावली, विनय पत्रिका, जानकी मंगल, पार्वती मंगल, रामलला नहचू, कृष्ण गीत, कृष्ण चरितावली इत्यादि ग्रंथों की रचना करी है। और हनुमान बाहुक उनका एक ग्रंथ है। इस प्रकार से अनेक ग्रंथों की रचना करी जिनमें से रामचरितमानस जो है महाकाव्य है और विनय पत्रिका खंड काव्य है, जिसके विनय पत्रिका के अंदर बहुत सारे पद्यों का संकलन है, जिसमें तुलसीदास जी ने भगवान श्री राम के प्रति विनय याचना करते हुए भजनों का भजनों की रचना करते हुए उनका संकलन किया है। तो कवितावली के अंदर हमने जान लिया, कवितावली के अंदर बहुत सारे सवैये और कवित्व के माध्यम से राम कथा का वर्णन है। दोहावली के अंदर दोहे ही दोहे हैं, सारे दोहे हैं। तो इस प्रकार से इनके ये सारे ग्रंथ हैं। तो आज हम जो पढ़ रहे हैं वो कवितावली ग्रंथ से ही पढ़ रहे हैं और पाठ का नाम भी कवितावली ही है। तो पांच यहाँ पर सवैये हमारे सामने, जिनमें से सबसे पहले हम पहला सवैया देखेंगे। इस इन सवैयों में भगवान श्री राम के बाल रूप का वर्णन किया गया है। हमने भगवान श्री कृष्ण के बाल रूप का वर्णन तो बहुत बार सुना है, अनेक प्रकार से बहुत प्रसिद्ध है, लेकिन आज हम भगवान श्री राम के बाल रूप को देख रहे हैं यहाँ पे इन सवैयों के अंदर। तो पहला सवैया है, अवधेश के द्वारे सकारे गई सुत गोद के भूपति लय निक से, अवलोकी हो सोच विमोचन को, ठगी सी रही जेना ठगे, धिक से तुलसी मनरंजन, रंजित अंजन नयन सुखंजन जातक से, सजनी ससी में समसील उभय, नवनील सरोरुह से बिकसे। इसका अर्थ है, अवधेश के द्वारे सकारे गई, यानी यहाँ पर जो है एक सखी दूसरी सखी से कह रही है। यहाँ पे वर्णन क्या है कि भगवान श्री राम को एक सखी ने देखा है। अब वो दूसरी सखी से कैसे भगवान श्री राम के बाल रूप का वर्णन कर रही है, वो बता रही है कि अवधेश के द्वारे सकारे गई, यानी मैं अवधेश राजा दशरथ के द्वार पर सुबह के समय गई, अवधेश के द्वारे सकारे गई, सकारे यानी सुबह के समय। और सुत गोद के भूपति ले निकसे, और सुत यानी बेटे को यानी राम को गोद के भूपति ले निकसे, अपनी गोद में लेकर भूपति यानी कि राजा दशरथ निकले। जैसे कि छोटे बच्चे को जैसे होता है ना, सुबह सुबह घुमाने के लिए निकलते हैं माता पिता, तो उस समय राम छोटे ही थे, बचपन में थे, गोदी में थे, तो भूपति यानी राजा दशरथ उनको गोदी में लेकर निकले, उनको सैर कराने के लिए या फिर बाहर का वातावरण दिखाने के लिए छत पर या फिर अटारी पर या फिर बाहर निकले। तो सखी ने उनको देखा, उनके बाल रूप को देखा। अब वो क्या कह रही है कि अवधेश के द्वारे सकारे गई, मैं सुबह सुबह जब अवधेश यानी अवध के ईश राजा दशरथ के द्वार पर गई तो सुत गोद के भूपति ले निकसे, यानी अपने बेटे राम को गोद में लेकर राजा दशरथ निकले। अब लोकी हो सोच विमोचन को, ठगी सी रही जे न ठगे दिक से, यानी अवलोकी, अवलोक हो सोच विमोचन की, उस सोच को सोच कर मैं अवलोक यानी अभी भी ठगी सी रही, मैं ठग, ठगी सी रह गई उस रूप को देखकर। और जे न ठगे, जो ठगे नहीं रहे धिक से, उनको धिक्कार है। यानी जो श्री राम के बाल रूप को देखकर, उनके सुंदर रूप को देखकर जो ठगे नहीं गए, उन पर तो धिक्कार ही है। उनके नेत्रों पर उन्होंने नेत्र का लाभ ही नहीं पाया, यानी मैं तो ठगी सी रह गई उनके रूप को देखकर, इतना सुंदर रूप है उनका। और जे नहीं ठगे गए, जो जो नहीं ठगे गए, जे न ठगे दिख से, उनको धिक्कार है। तुलसी मन रंजन रंजित अंजन नैन सुखंजन जातक से। तुलसीदास कहते हैं कि मन रंजन, मन को रंजित करने वाले, मन को आनंद देने वाले, रंजित अंजन, अंजनों से रंजित, अंजन से रंजित यानी काजल से रंजित, काजल से सजे हुए, और नैन सुखंजन जातक से, उनके नैन कैसे हैं? सुखंजन जातक से। सुंदर खंजन पक्षी जो होता है उसके नेत्र बड़े सुंदर होते हैं, सबसे सुंदर नेत्र माने गए। तो यहाँ पे तुलसीदास कह रहे हैं कि उनके नेत्र कैसे हैं? सुखंजन जातक से, सुंदर खंजन रूपी पक्षी के खंजन पक्षी के जातक यानी बच्चे के समान नेत्र हैं। किसी भी जीव का बच्चा बड़ा हम देखते हैं बड़ा प्यारा होता है, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं क्यूट, तो क्यूट होता है। अब खंजन पक्षी जो कि सबसे सुंदर सुंदर नेत्रों वाला पक्षी है, उसके भी बच्चे के नेत्र जो कि बहुत क्यूट है, बच्चे के नेत्र सोचिए कैसे होंगे। जो पक्षी सबसे सुंदर नेत्र रखता है उसके बच्चे के नेत्रों के समान किसके नेत्र हैं? भगवान श्री राम के। तो सखी क्या कह रही है कि तुलसी मन रंजन, तुलसीदास कहते हैं कि मन को रंजित करने, मन को प्रसन्न करने वाले, रंजित अंजन, काजलों से रंज, काजल से रंजित, काजल लगे हुए नैन सुखंजन जातक से। श्री राम के नैन कैसे हैं? सुंदर खंजन पक्षी के बच्चे के समान हैं। सोचिए, इमेजिन कर सकते हैं हम। और सजनी शशि में समशील उभय, वो कह रही कि हे सजनी, शशि में, चंद्रमा में समशील उभय नवनील सरोरुह से विकसे, यानी चंद्रमा की शीतलता में मानो ऐसा लग रहा है कि नवनील, नए नील सरोरुह से विकसे, नए नील कमल के समान विकसित हो रहे हैं। ऐसे उनके नेत्र हैं जैसे नील कमल विकसित हो रहे हैं चंद्रमा के मध्य। चंद्रमा यानी कि उनके मुख की तुलना चंद्रमा से की है। तो कह रही है सजनी शशि में, हे सजनी चंद्रमा में समशील उभय, ऐसा लग रहा है कि समशील समान रूप से उभय यानी दो, नवनील नए नील, सरोरुह यानी कमल से विकसे, कमल के समान विकसित हो रहे हैं, खिल रहे हैं, ऐसे उनके सुंदर दो नेत्र हैं। तो यहाँ पर पहला छंद यहाँ पर पूरा होता है। इसके बाद दूसरा छंद यहाँ पे तुलसीदास वर्णन कर रहे हैं। क्या कह रहे हैं तुलसीदास? पग नूपुर आओ पहुंची कर कंजनी, मंजू बनी मणिमाल दिए, नवनील कलेवर पीत झंगा, झलके पुलके नृप गोद लिए। क्या कह रहे हैं यहाँ पे? पग नूपुर और पहुंची कर कंजनी, यानी पग में नूपुर बज रहा है और पहुंची कर कंजनी, हाथों हाथ जो है कर कंजनी, हाथ रूपी कमल में, कर कंज का मतलब होता है कमल, तो कर यानी हाथ, कंज यानी कमल, हाथ रूपी कमल में मंजू मनी बनी मणिमाल दिए। मंजू यानी बड़ी सुंदर, बनी यानी लग रही है, बनी है, मणिमाल मणियों की माला दिए हुए, दी हुई। और नवनील कलेवर, शरीर कैसा है? नया नील वर्ण का है ना, नवनील कलेवर यानी शरीर, पीत झंगा झलके, उस पे क्या झलक रहा है? पीत झंगा यानी पीली झंगुलिया जो छोटे बच्चे पहनते हैं, तो ऐसे पीली यानी भगवान श्री राम का प्रिय रंग है पीताम्बर, पीला वर्ण पहनते हैं, पीले रंग का वस्त्र, तो इसीलिए उनको पीताम्बरधारी बोलते हैं, पीताम्बर पहनते हैं ना। तो पग नूपुर और पहुंची कर कंजनी, यानी पैरों में नूपुर है और पहुंची कर कंजनी मंजू बनी मन माल दिए, यानी कि हाथ रूपी कमलों में सुंदर मणियों की माला दिए हुए हैं। और नवनील कलेवर पीती झंगा झलके, यानी नए नील कलेवर पर पीती यानी पीला कलर का, पीले रंग की झंगुली झलक रही है। और पुल झलके पुलके नृपु गोद लिए, और नृपु यानी राजा, पुलके यानी पुलकित हो रहे हैं, प्रसन्न हो रहे हैं, उनको गोद में लिए हुए। आगे लिख रहे हैं, अरविंद सो आननु रूप मरंदु, यानी कि उनका जो आनन यानी मुख है वो अरविंद यानी कि कमल के समान है। अरविंद कमल को कहते हैं। तो अरविंद सो आनन रूप मरंदु आनंदित लोचन भ्रंग पिए। तो क्या है कि अरविंद सो आननु, उनका जो चेहरा है वो अरविंद के समान है, और रूप मरंदु, उनका जो रूप है वो जो फूल का होता है, पराग होता है ना, मरंदु यानी पराग, तो फूल का जो पराग है, आनंदित लोचन भ्रंग पिए, लोचन यानी नेत्र रूपी, भ्रंग यानी भौरे, पिए यानी पीकर, आनंदित यानी प्रसन्न हो रहे हैं। तो भगवान श्री राम का जो चेहरा है, जो मुख है, कमल के समान मुख है, उस कमल के समान मुख का पराग, जैसे फूल का पराग होता है ना, तो कमल के समान मुख का जो रूप, रूप पराग है, कमल के समान मुख का जो रूप है वो पराग के समान है, उसको जो भ्रंग यानी मेरे जो ने, दोनों नेत्र हैं वो भौरे के समान है, और उसके रूप का पराग वो पी रहे हैं और आनंदित हो रहे हैं। तो अरविंद सो आननु रूप मरंदु आनंदित लोचन भ्रंग पिए। एक एक शब्द का अर्थ, अरविंद का अर्थ कमल, आननु का अर्थ होता है मुख, रूप का अर्थ हम जानते ही हैं, मरंदु का अर्थ है पराग, आनंदित यानी प्रसन्न हो रहे हैं, लोचन यानी आंखों रूपी, भ्रंग यानी कि भौरे, और पिए यानी पीकर। आगे लिखा है, मन मोन बस्यो अस बालक जो तुलसी जग में फल कौन जिए। यानी तुलसीदास कहते हैं कि मन मोन बसो, मन को मोहने वाला, बस्यो यानी बस गया है, अस बालक ऐसा बालक जो तुलसी जग में फल कौन जिए। तो तुलसीदास कहते हैं कि जग में और कौन से फल के लिए जिए, यानी कौन से फल के लिए जी रहे हैं, जब ऐसा बालक ही हमारे नेत्रों में आ बसा हो तो फिर और क्या देखने की इच्छा बाकी रह जाए। क्या कह रहे हैं, मन मोन बस्यो यानी मन को मोहने वाला बालक जब बस गया है, अस बालक ऐसा बालक जो तुलसी जग में फल कौन जिए। तुलसी में और तुलसी का दास कहते हैं कि फिर संसार में और, और किस फल के लिए जिए। तो यहाँ पर श्री राम के रूप की फिर से सुंदरता का वर्णन किया है। आगे अगला छंद, अगला सवैया है, तन की दुति श्याम सरोरु है, लोचन कंज की मंजुल ताई हरे। यानी तन की दुति यानी भगवान श्री राम के शरीर की दुति यानी कि जो कांति है, श्याम सरोरु है, लोचन कंज की मंजुल ताई हरे। तो जो भगवान के तन की जो दुति है, जो श्याम सरोरु है यानी श्याम कमल के समान, श्याम सरोरु है यानी कमल के समान, लोचन, लोचन है भगवान के, वो कंज की मंजुलताई हरे, वो कंज यानी कमल की मंजुलता, कमल की कोमलता को भी हर लेते हैं, यानी कमल की कोमलता भी लज्जित है उनके नेत्रों के सामने। क्या कह रहे हैं? तन की दुति, भगवान श्री राम के तन की जो दुति यानी कांति है, श्याम सरोरु है, वो कैसी है? श्याम सरोरु है लोचन, उनके जो आंखें हैं वो श्याम कमल के समान, नील कमल के समान है, और वो क्या कर रही हैं? कंज की मंजुलताई हरे, कमल की मंजुलता, कमल फूल, कमल के फूल की कोमलता को भी हरे लेती हैं, तिरस्कृत करती हैं, और यानी कमल से भी ज़्यादा कोमल और सुंदर हैं भगवान श्री राम की आंखें। आगे कह रहे हैं, अति सुंदर सोहत धूरी भरे, छवि धू छवि भूरी अनंग की दूरी धरे, यानी अति सुंदर, बहुत ज़्यादा सुंदर, सोहत यानी सुशोभित हो रहे हैं, लग रहे हैं, धूरी भरे, धूल से भरे हुए, छोटा बच्चा होता है ना, घुटनों के बल चलता है तो धूल से सन जाता है, तो तुलसीदास कहते कह रहे हैं कि अति सुंदर सोहत, बहुत सुंदर सुशोभित हो रहे हैं, धूरी भरे, धूल से सने हुए, छवि भूरी अनंग की दूरी धरे, और उनकी जो छवि है वो भूरी, भूरी यानी बहुत सारे, अनेकों, कोटि कोटि, अनगिनत, तो छवि भूरी अनंग की, अनंग यानी कामदेवों की दूरी धरे, दूर कर देती है, दूर रख देती है। यानी भगवान श्री राम के बहुत सुंदर जो धूरा, धूर भला हुआ, धूर से भरा हुआ, धूल से भरा हुआ शरीर है, वो करोड़ों अनगिनत कामदेवों की छवि की सुंदरता को भी दूर कर देता है। यानी कि कामदेव जो सुंदरता के देवता माने जाते हैं, ऐसे अगर अनगिनत कामदेव भी मिल जाएं तो भी भगवान श्री राम की सुंदरता की बराबरी वो नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि कामदेव को सुंदरता का देवता बनाने वाला कौन है? भगवान स्वयं, है ना। भगवान ने ही हर देव देवी देवता को एक ना एक डिपार्टमेंट सौंपा है। जैसे सरस्वती को विद्या का डिपार्टमेंट, लक्ष्मी को धन का डिपार्टमेंट, शिव को शक्ति का, योग का डिपार्टमेंट, शक्ति दुर्गा को शक्ति का डिपार्टमेंट, गणेश को बुद्धि का डिपार्टमेंट, इंद्र को वर्षा का डिपार्टमेंट, वरुण को जल का डिपार्टमेंट। हर देवता को एक ना एक डिपार्टमेंट भगवान विष्णु ने, भगवान श्री कृष्ण ने या राम ने सौंपा है। तो भगवान श्री राम जब सबको सौंपने वाले हैं तो कामदेव को सुंदरता का डिपार्टमेंट भगवान ने दिया है। सुंदरता के देवता कामदेव हैं, तो सुंदरता का देवता सोचिए कितना सुंदर होगा, लेकिन उसको सुंदरता सौंपने वाला कौन है, उसको बनाने वाला कौन है? जो बनाने वाला है वो तो उससे भी ज़्यादा सुंदर होगा। जब वो एक कामदेव बना सकता है तो फिर प्रोबेबिलिटी क्या है, प्रायिकता क्या है, वो अनगिनत कामदेव भी बना सकता है। जैसे वो एक बना सकता है वैसे दो भी बना सकता है, हजार लाख करोड़ अनगिनत, कोई हम लिमिट नहीं तय कर सकते, है ना।
तो अति सुंदर सोहित धूर भरे, यानी भगवान श्री राम का जो सुंदर शरीर है धूल से भरा हुआ, वो छवि भूरी अनंग की दूर धरे। वो छवि यानी उनकी जो छवि है भूरी यानी अनगिनत, अनंग यानी कामदेवों की दूरी धरे, दूर रख देता है। तो अनंग क्यों कहते हैं कामदेव को? अनंग यानी अन प्लस अंग, अन धन अंग, अन यानी रहित, अंग यानी अंग से, शरीर से। तो कामदेव कामदेव के पास शरीर नहीं है, शरीर से रहित है वो, क्योंकि भगवान शिव ने जब उनको भस्म कर दिया था तो वो जल के राख हो गए थे। उनकी पत्नी रति ने विलाप किया था कि मेरे पति तो अब नहीं रहे। तो भगवान शिव ने बोला था कि तुम्हारे पति जीवित रहेंगे, सदा तुम्हारे पास रहेंगे, बस वो अपने शरीर से नहीं रहेंगे, वो किसी के भी शरीर में विराजित हो जाएंगे। यानी कामदेव के पास खुद का शरीर नहीं है, ठीक है। तो इसलिए लिखा है अति सुंदर सोहत धूरी भरे, छवि भूरी अनंग की दूरी धरे। करोड़ों कामदेवों की छवि को भी वो दूर रख देते हैं, तिरस्कृत कर देते हैं। उनके नेत्रों की कोमलता कमल की कोमलता को हर लेती है और उनके धूल से भरा हुआ शरीर की कांति करोड़ों कामदेवों की कांति को भी तिरस्कृत कर देती है, सुंदरता को भी तिरस्कृत कर देती है। आगे लिख रहे हैं दमके दतियां दुति दामिनी जो, दमके यानी दमक रही है, दतियां यानी दांत, दुति यानी कांति, कैसी है उनकी दामिनी ज्यों, जैसे दामिनी की हो, दामिनी यानी बिजली की हो, जैसे बिजली की कांति जो होती है। दमक और चमक में क्या अंतर है? देखिए यहाँ पे तुलसीदास ने दमके का प्रयोग किया है, दमके दतियां दुति दामिनी ज्यों, है ना। तो कारण क्या है यहाँ पर दमके शब्द का प्रयोग करने का? तो दमके शब्द का अर्थ है दमकना, चमकना का अर्थ है कि स्पार्कलिंग डायरेक्ट चमक हो रही है। देखिए दमक का अर्थ है झिलमिलाकर चमकना, जैसे बिजली कड़कड़ाकर चमकती है ना, तो उसको दमकना बोलते हैं। दमकने से तो दामिनी शब्द बना है, तो इसलिए यहाँ पे दमके शब्द का प्रयोग किया। भगवान श्री राम के जो दांत है ना, जैसे ही वो मुंह खोलते हैं हंसने के लिए, खिलखिलाकर हंसते हैं, तो ऐसे लगता है जैसे बिजली एकदम कड़क गई हो, बिजली की तरह, दामिनी की तरह, इतनी सुंदर भगवान के दांत हैं। तो एकदम से ऐसा नहीं कि सीधे चमक आ रही है उनमें, तो चमक में और दमक में ये अंतर है। तो दमके दुतियाँ, दमके दतियाँ, भगवान श्री राम की जो सुंदर दतियाँ यानी दांत हैं, अब दतियाँ क्यों बोला है? छोटे छोटे दांत हैं इसलिए दतियाँ बोला है। दमके दतियाँ दुती यानी कांति, दामिनी जो जैसे दामिनी की कांति हो, जैसे बिजली की कांति हो, दामिनी यानी बिजली। और किलके कल बाल विनोद करें, किलके यानी किलकारी मार रहे हैं, कल बाल विनोद करें। और किलकारी कैसे मार रहे हैं? जैसे बाल विनोद कर रहे हैं, जैसे बच्चा विनोद करता है, मौज करता है बच्चा छोटा। अब सोच सकते हैं, इमेजिन कर सकते हैं कैसा होगा। जब सांसारिक बच्चे की सुंदरता देख के हम मोहित हो जाते हैं, तो ये तो स्वयं परमेश्वर हैं, भगवान हैं। और अवधेश के बालक चारी स-, क्या कह रहे हैं? अवधेश के बालक चारी सदा तुलसी मन मंदिर में बिहरे। तुलसीदास कहते हैं कि ये अवधेश के चारों बालक राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न जो कि इतने सुंदर हैं, अवधेश के बालक चारी सदा तुलसी मन मंदिर में बिहरे, ये सदा तुलसीदास के मन रूपी मंदिर में विहार करें, घूमें।
ये यहाँ पर कह रहे हैं। अगला छंद, अगला सवैया है, कबहू ससी मांगत आरी करें, कबहू प्रतिबिंब निहारी डरे, कबहू करताल बजाई के नाचत, मातु सबे मनमोद भरे। यानी कभी तो वो बालक बालक होता है ना, बड़ा हटी होता है, जिद्दी होता है, तो क्या कर रहे हैं, कबहू ससी मांगत आरी करे, कभी तो चंद्रमा मांग कर आरी यानी झगड़ा कर रहे हैं, कबहू प्रतिबिंब निहारी डरे, कभी अपना प्रतिबिंब परछाई देखकर ही डर जाते हैं, लीला कर रहे हैं वो तो बाल लीला। तो कभी शशि मांग कर, चंद्रमा मांग कर लड़ाई करते हैं कि मुझे वो देखो चंद्रमा दिख रहा है ना आसमान में, वही चंद्रमा चाहिए, अब लाके दो, कहाँ से दोगे? अगर जिद पकड़ जाए बच्चा तो फिर मनाना मुश्किल है। और वो तो भगवान है, सब जानते हैं, वो तो जानबूझ जानबूझ के जिद पकड़ गए। जो जानबूझ के जिद पकड़ा हो उसे मनाना तो और भी ज़्यादा मुश्किल है। जो अनजाने में जिद पकड़े उसे तो मना भी सकते हो, लेकिन जो जानबूझ के जिद पकड़ा है वो तो फिर कब मानेगा, जब उसका मन करेगा तभी मानेगा वो तो। तो क्या कबहू ससी मांगत आरी करें, कभी चंद्रमा मांग कर झगड़ा कर रहे हैं और कबहू प्रतिबिंब निहारी डरे, कभी अपनी ही परछाई देखकर डर जाते हैं। क्योंकि राजा दशरथ के जो महल है वो मणिमय खंभों से बने हुए हैं, मणियाँ लगी हैं चारों तरफ, ऐसी मणियाँ जिसमें अपना स्वरूप दिखाई दे जाए। आज तो कांच लगते हैं, लेकिन पहले मणियों से जड़े हुए महल होते थे। तो अब मणियों के उसमें प्रतिबिंब, मणियों के तेज में, मणियों की कांति में अपना प्रतिबिंब निहार के, अपनी परछाई निहार के डर जाते हैं। और कबहू करताल बजाई के नाचत, कभी अपने हाथों की ताली बजा के नाचते हैं। कबहू यानी कभी, कर ताल, कर यानी हाथ, ताल यानी ताली, बजाई के नाचत, बजा के नाचते हैं। और मातु सबे मन मोद भरे, सभी माताओं के मन में मोद यानी प्रसन्नता भर देते हैं। मातु सबे मन मोद भरे, मन में मोद यानी प्रसन्नता भर देते हैं, जितनी भी माताएं हैं, कौशल्या, सुमित्रा, कैकेयी। और कबहू ऋषियाई कहें हटिके, कभी ऋषियाई जाते हैं यानी गुस्सा हो जाते हैं, यानी कि क्रोधित हो जाते हैं। कबहू ऋषियाई कहें हटके, हट करके कहते हैं, पुनि लेत सोई जे लागी अरे, और जो उन्हें लेता है गोद में उससे झगड़ने लगते हैं, है ना, छोटा बालक होता है ना जैसे खिसियाने लगता है ऐसे। और अवधेश के बालक चारी सदा तुलसी मन मंदिर में बेहरे, तुलसीदास कहते हैं कि ऐसे अवधेश राजा दशरथ के चारों बालक सदा तुलसी मन मंदिर में बहरे। तुलसीदास कहते हैं कि मेरे मन रूपी मंदिर में विहार करें यानी कि घूमें। इस प्रकार से ये सवैया भी कंप्लीट होता है। अगला सवैया है वर दंत की पंगति कुंद कली। भगवान श्री राम के जो दंत की पंक्ति है, दांतों की पंक्ति है, कतार है, वो कैसी है? वर यानी श्रेष्ठ है। वर दंत की पंक्ति कुंद कली, और कुंद की कली के समान है। कुंद एक पुष्प होता है, कुंद का पुष्प सफेद स्वच्छ छोटा छोटा, उसकी कली के समान भगवान श्री राम के दांतों की पंक्तियां हैं। और अधरादर पल्लव खोलन की, और अधरादर यानी भगवान श्री राम के जो अधर हैं, होंठ हैं, दो बार कहा है यहाँ पर अधराधर, अधर धन अधर, ऊपर का होंठ नीचे का होंठ, अधराधर पल्लव खोलन की, वो कैसे हैं? पल्लव खोलन की, पत्ते के समान, जैसे कोमल पत्ता हो नया नया।
और चपला चमके, चपला यानी बिजली चमक रही है। और घन बीच जगह छवि मोतिन माल अमोलन की, ऐसा लग रहा है कि उनके दांतों के बीच में जब वो खोलते हैं ना अपने होठों को, तो उनके दांतों के दांत जो दिखाई देते हैं ना, पंक्ति दिखती है ना, तो कैसी चपला चमके, एकदम ऐसा लगता है चपला यानी बिजली चमक रही हो। घन बीच जगह यानी बादलों के बीच में बिजली अचानक चमक उठी हो, क्योंकि भगवान श्री राम का मुख जो है, शरीर जो है वो घनश्याम यानी बादल के समान श्याम है, तो ऐसा लगता है जैसे ही वो हंसते हैं तो चपला चमके, मानो बिजली चमक रही हो घन बीच बादलों के बीच में, क्योंकि बादलों का जैसा उनका रंग है और बीच में जैसे ही वो हंसते हैं तो ऐसा लगता है बादलों में से बिजली चमक रही हो। और चपला चमके घन बीच जगह छवि मोतिन माल अमोलन की, और अनमोल मोतियों की माला उनकी छवि को बढ़ा रही है, तो जगह छवि मोतिन माल अमोलन की। आगे लिख रहे हैं घुंघरारी लटे लटके मुख ऊपर, उनके मुख के ऊपर कैसी लटे लटक रही हैं बालों की, घुंघरारी यानी घुंघराली, तो घुंघरारी लटे लटके भगवान श्री राम के मुख के ऊपर घुंघरारी लटे लटके मुख ऊपर बालों की घुंघराली लट लटक रही है। बड़े सुंदर बाल है उनके घुंघराले, जब किसी बच्चे के घुंघराले बाल हो तो देखो फिर, तो घुंघरारी लटे लटके ल, मुख ऊपर और कुंडल लोल कपोलन की, और जो कुंडल है कानों के कुंडल वो लोल कपोलन की, गालों पे जो लटक रहे हैं, गालों तक आ रहे हैं, छोटे छोटे उनका मुख है तो बड़े बड़े कुंडल गालों तक आ रहे हैं, तो बड़े सुंदर लग रहे हैं। तो घुंघराली लटे लटके लट, लटे भी लटक रही हैं और कुंडल भी आ रहे हैं, तो घुंघराली लटे लटके मुख ऊपर कुंडल लोल कपोलन की, और नेवछावरी प्राण करे तुलसी बलि जाऊं लला इन बोलन की। इन तुलसीदास कहते हैं कि मैं नेवछावरी प्राण करे, मैं अपने प्राणों को भी न्यौछावर करता हूँ। तुलसीदास अपने प्राणों को न्यौछावर करते हैं, न्यौछावर यानी अर्पित करते हैं भगवान श्री राम की सुंदरता पर, कुर्बान करते हैं, बलिदान करते हैं कि न्यौछावरी प्राण करे तुलसी, तुलसीदास अपने प्राणों को भी न्यौछावर करता है। बलि जाऊं लला इन बोलन की, मैं इन लालों की बोली पर बलिहारी जाता हूँ। तो बलि जाऊं लला इन बोलन की, इन लालों की, इन बच्चों की बोली पर, भगवान श्री राम इन लला, लला की बोली पर मैं अपने प्राणों को भी न्यौछावर करता हूँ और बलि बलि जाता हूँ, बलिहारी जाता हूँ। तो न्यौछावरी प्राण करें तुलसी, तुलसीदास अपने प्राणों को न्यौछावर करते हैं और कहते हैं बलि जाऊँ लला इन बोलन की, इन लाल की बोली पर मैं न्यौछावर जाता हूँ, बलिहारी जाता हूँ। इस प्रकार से यहाँ पर पांचों सवैया कंप्लीट होते हैं तुलसीदास के द्वारा लिखी हुई कवितावली ग्रंथ से। इसके बाद हम सोए हुए बच्चे से पाठ को, हम खंड को, हिस्से को हम दूसरे वीडियो में पढ़ेंगे और इसके एक्सरसाइज का अभ्यास का अलग वीडियो बनेगा।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए। अन्य वीडियो भी आप लिंक में डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं या फिर चैनल पर चैनल पर क्लिक क्लिक करके आप वीडियोस की लिस्ट में देख सकते हैं। तो सपोर्ट ज़रूर कीजिए, आपके लिए वीडियोस बन रहे हैं और बिना सपोर्ट के तो बहुत मुश्किल होगी, क्योंकि अभी बहुत कम रिस्पॉन्स आ रहा है, अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आ रहा नए वीडियोस पर। तो हिंदी के वीडियोस में तभी बनाऊंगा जब रिस्पॉन्स अच्छा मिलेगा, नहीं तो बहुत मेहनत करनी पड़ती है। आप इस बात को समझिए और अपने अपने स्कूल के, अपने क्लास के, अपने स्टूडेंट्स के साथ के कोचिंग क्लासेस के ग्रुप्स में इन वीडियोस की लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।